आसलाम लेकुम चिल्डरन हावाल येस आँ पॉर्फेक्टलि फाइंड चालेजी बच्छोग ये बता आईये के किलु कार रहे थे जी कल हम काम कर रहे थे एक्साइजीट कर रहे थे हमने को शिंस बराए थे कोस्ष्छंश आंप ळूगे यह प्रेज कर लिए यह सुख से आप लोगों को अच्छा उसके बाद से कल से अब तक घो आपने खाना खाया है चुलिनेश कहा है रेकफास्त किया है उसमेभ साजने है यह फूड़ वासां भास आया है यह थे माले की जरी थे हमारे पास है है सोचakap लोगों के सुपा क्या पिया था आप लोगों नाचते में दूढ तो कहा से मिला था येज वो आनेमा और आप ने जह है चाहे पीत लगार तो चाई में ढ़लता है दूढ येस मिल्क डलता है वेरे गड्स मेर्य पक्ती हो है वो कहां से आती है from animals or plants yes very good from plants और इसके बाद अगर आपने चाय के साथ में कुछ ब्रेट लिया है आपने एग लिया है तो फिर वो कहां से हमारे पास आया था yes very nice animals यानी के अब आपने दुपहर में लंच किया तो लंच में आपने अगर राइस काये हैं तो राइस और दाल चावल अगरों के पास होगे तो ग्रेंस कहां से आते हैं from plants very good और इसके जरीए फि अब पर प्रहनं तो पता चले झाले कि भाई आको तो इतनी अच्छी सी चीजत आती है सब कुछ पता है्ना चले फिर अब क्या करते आज फिर एक new exercise करते है तकर पता चले कि हमने यह chapter कितने अच्छे से अनुच्छिड किया है ठीक है । है जी चले open your page number 34 और उस पर हम देखेंगे हमारे पास exercise मौझूद है retail topic retail topic क्या होता है भई read a number in correct order यानि के पाँ हमें हमारे पास जो है वो chapters की जो है कुछ sentences हमें दिये जाते हैं लिए जंबल कर दिये जाते हैं यह जंबल कर दिये जाते हैं उनका order जो है वो जी जंबल कर देते हैं मिस ओर पर पास आ जाता है उसको disorder कर देते हैं और हमें उने correct order में जो है वो numbering कर नहीं होती है अगर आप लोगोंने chapter अच्छे से read किया है समझा है स्ट्रेंड किया है तो आपकी नहीं मुश्किल नहीं होती है आप इजी लिजाएं इसको नंबरिंग में कर सकते हैं उसे ओर्डर में ला सकते हैं लेकिन अगर आपने वीडियो बार बार नहीं देखी हैं ड्रीडिंग नहीं किये अच्छे से समझा नहीं है तो आपके निये थोड़ इसी मुश्किल हो सकती है सीने कहते हैं कि सारी वीडियो को बार बार रिपेटिटली अपने देखना हैं सहीए जी चलें जी देखते हैं कि हमारे पास exercise मौचूद है उसमें sentences हमें दिये हैं वो किस order में मौचूद है ठीक है जी हमारे पास यहां पर रिटोल टोपिक एंड वेजिटेबल मार्केट यहां सबसे पहले क्या हुआ था रिपास लिखा हुआ है वीबाउट सम एग्स वीबाउट सम एग्स हाँ अब हमने इसकी नमबरिंग कर दिये हैं तो सबसे पहले क्या हुआ था नमबरिंग में सब्सक्राइब क्या हुआ था भई यह सबस्वी वें तो दे फूट एंड विजिटेबल मार्केट मार्केट जाएंगे तो भी चीज़े लेकर आएंगे ना वे तुस्वी हमारे पास यह सेंटेंस माजूद है इसमें लिखावा है वी फॉर्स वीबाउट थी यह सबीकिन नालें गी नंबर अच्छी प्रे से किन अबर पर किया हुआ था भी क्या हुआ था मेंस समने क्या किया था वीबाउट मीट मीट बेढ़ मीट थर्ट किया हुआ था येस वीबाउट सम एग्स वीबाउट सम एंग्सcción अमार आ दिआ Siis वान सम एंगस हमारे पास last number आएगा fourth और वो क्या होगा yes they make our bones and teeth strong yes they make our bones and teeth strong यह हमारा हो गया fourth number ठीक है जी हमारे पास इस तरह से सारी number ही हमारे पास आगई हमने squadring में कर दिया first हमारा आगया first we went to the fruits and vegetable market second हमारा हो गया weave out meat third हमारा हो यह weave out some eggs और fourth हमारा they make our bones and teeth is strong जी बच्चो हमारे रीटेल टॉपिक एक्सराइस कंप्लीट होती है अब हमारे नेक्स एक्सराइस वे नेक्सराइस एक्सराइस हमारी क्या है वही select the suitable title yes हमें जो है इस चप्टर का title select करना है कि हमारी लिहास से हमारी thinking के लिहास से हम जो सोचते हैं कि हमने चप्टर पढ़ा है read किया है समझा है तो फिर यह इसका topic क्या होना चाहिए title क्या होना चाहिए देखते हैं पहला हमें title क्या बताया गया है good friends friends के बारे में कोई जिकर था इसमें ऐसी कोई बात थी कि हमें friends के बारे में discuss किया होने तो इसका टाइटल जो है वो गूट फ्रेंट नहीं हो सकता beautiful clothes beautiful clothes कोई बात वही थी कोई ऐसा topic था इसमें जिसमें निसमें बात की हो नहीं किये थी उसका मतलब है के clothes भी हमारा title नहीं हो सकता है third है हमारे पास yes third है हमारे पास healthy foods healthy foods healthy food जी healthy foods की तो बात हुई थी जी ब्रेट की बात हुई थी मीट की बात हुई थी fruits की बात हुई जी vegetables की बात हुई थी चलिए एक और देख लेते हैं option medicines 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 के बारे में नहीं यानि के पिर हमारे खयार से जो हमने यह चप्टर पड़ा है तो इसका title क्या होना चाहिए very good healthy food यानि के हम healthy food पे टिक का निशान लगा देंगे yes right का निशान लगा देंगे हमारे पास का suitable title आगया healthy foods next exercise देखते हैं next exercise मौझूद है यह green sa apple or apple के अंदर मौझूद है क्या भई this lesson is about यह lesson किस चीज के बारे में था क्या बताया गया था हमें क्या समझाया किया था क्या था भई देखते हैं rubber क्या हमें rubber के बारे में बताया गया इसके अंदर no ृपर के बारे में तो कुछ नहीं बताया गया हमें second देखते है pencil no practical के बारे में घुख इसके नहीं किया गया था इसमें in the right डेकते हैं बई book Vook ? Vook के बारे में बात होई थी कोई topic हमारा ऐसा था इसमें नहीं Food देखते हैं Food Yes Food के बारे में बात होई थी Food को topic discussed हुआ था इसको हमने बहुत ही अच्छे तरीके से discussed किया था, समझा था, understand किया था Yes, इसका मतलब है कि this lesson is about Food Very good यानि कि हमारे पास आ गया suitable t cosmology a healthy foods और हमारे पास दिस लजन इस अबाव में title आ गया है food हमें food की बारे बताए गया है अच्छा हमने क्या करना है हमने इस video को बार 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 बदेखने ए waveform यज को मच्ना ने कि आड dot टीचर आपको call करेंगी तो आप उनको बताएंगे कि आज हमने जो है वो रिटेल टॉपिक की exercise की है हमने जो है lesson के बारे में बात की है हमने topic के बारे में बात की और अपनी इस काम की picture अपनी टीचर को send कर देंगे करें मिलेंगे नए काम के साथ अला हाफिर